हुलोजेटर, वेलकम वेक टू मय चैनल निहाँ फूट केची में आपका स्वागत हैं अज मैं आनार की मिल्क सेख बनाने वाली हूं आनार की मिल्क सेख बनाने के लिए एक अनार बड़ी साइज का मैंने उसका छिलका हटा के 20 शारे निकाल लिये वन ग्लास मैंने दूद लिया है तो पहले में मिक्सी जानी अनार डालूँगी इसमें मैं चीनी आड़ करूँगी 2 स्पून आप अपने अक्रोडिंग कम या जैदा डाल सकते हैं मिक्सी जान में पांच सकेंड करने के बाद इसको बंद करना है फिर पांच सकेंड चलाके फिर बंद करना है ताकि इसका बीज नापी से आप तो आप देख सकते हैं एप यह जूस निकल चुका है साला आनार से अब मैं यह तूद हायर कड़के एक बर चलाओंगी और दूद्ध बिल्कुल गर्म नहीं होना चाहिए फ्रीज का ठंधा दूद्ध होना चाहिए तो आप देख सकते दूद्ध डालने के बाद मैंने एक रॉंट चलाया और कितना अच्छा यह मिल्क सेख बनके तयार हो गया है अब मैं एक खुलास में चलनी डालके ऐसे जूस को चानूंगी अनार का जूस ऐसकीन के लिए बहुत ही अच्छा होता है सकीन पर ग्लो लाता है इसलिए जूस पिना चाहिए वह भी होमे जूस और अच्छा होता है हल्थ के लिए बाहर के जूस में पानी मिक्स रहता है अच्छा नहीं लगता है और घर का बहुत अच्छा होता है इसलिए एक बार आप ट्राय करके जरूर देखें इसको दवाते हुए बीज को सारी बीज को ऐसे दवाते हुए सारा जूस निकाल लेना है तो फ्रेंड आनार का मिल्क सेक बनके तयार है और ये जूस बहुत ही अच्छा बना है तो फ्रेंड कोमेंट करके बताना ये कैसा जूस बना है मेरा ये रेस्पी आपको पसंद आये तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूले मैं फिर मिलूँगी नक्स्ट वीडियो में एक नए रेस्पी के साथ बबा टे क्यार